नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ। दोस्तों, आप सभी की सेवा में कुछ एक महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी के लिए ज़रूरी Health Tips लेकर के आते हैं दोस्तों, जो आपके लिए बेहद कारगर और लाभकारी साबित होता है। इसी कड़ी में आज हम लेकर के आए हैं जिस औषधि को दोस्तों, उसका नाम है काली मिर्च। जी हाँ दोस्तों, आपको किस प्रकार से फायदेमंद साबित होगी आपके लिए काली मिर्च, ये आज हम आपको बताएंगे। सबसे पहले कि लौंग और काली मिर्च को एक साथ मिला करके खाते हैं तो यौन शक्ति में वृद्धि होती है दोस्तों। कैंसर, काली मिर्च कैंसर जैसी गंभीर बीमारियों से बचाता है। इसमें vitamin C, vitamin K, flavonoids, carotenes व अन्य एंटीऑक्सीडेंट के गुण होते हैं दोस्तों, जो कैंसर और विशेषकर स्तन कैंसर जैसी समस्याओं से सुरक्षित रखते हैं आपको। अपच और दस्त, जी हाँ दोस्तों, अगर आप अपच और दस्त या फिर कब्ज आदि को दूर करने के लिए काली मिर्च का सेवन करते हैं तो ये एक श्रेष्ठ औषधि है आपके लिए दोस्तों। काली मिर्च के सेवन से हाइड्रोक्लोरिक एसिड संतुलित रहता है। यह एसिड पेट की पाचन क्रिया स्वस्थ रखता है, जिससे भोजन सामग्री को पचाने में सहायता मिलती है दोस्तों। वजन कम करना, जी हाँ दोस्तों, काली मिर्च का नियमित रूप से सेवन करने पर वजन कम किया जा सकता है। इसमें फाइटोन्यूट्रिशंस होता है दोस्तों, जो वसा की परत को काटने में मदद करता है और शरीर में ज़्यादा वसा जमा होने से रोकता है दोस्तों। पेट में गैस, जी हाँ दोस्तों, अगर आपके पेट में गैस है या गैस की प्रॉब्लम है आपको, तो काली मिर्च में वातहरण गुण होता है दोस्तों, जो पेट में गैस जैसी भी समस्या को दूर करता है या आपसे दूर रखता है दोस्तों। पेट में हुई गैस जैसी समस्या को आपसे दूर रखता है। इसके अलावा काली मिर्च का सेवन पेट फूलना या पेट दर्द जैसी परेशानी में भी लाभदायक होता है दोस्तों। गले का बैठना, जी हाँ दोस्तों, काली मिर्च के चूर्ण को घी और मिश्री में मिलाकर सेवन करने से बंद गला या गले में खराश जैसी परेशानी दूर हो जाती है दोस्तों। काली मिर्च के आठ या दस दानों को पानी में उबालें और उबले हुए पानी से गरारे करें। ऐसा करने से गले का संक्रमण या गले के इन्फेक्शन में आराम मिलता है। त्वचा रोग, जी हाँ दोस्तों, काली मिर्च के चूर्ण को घी में मिलाकर लेप तैयार करें। इस लेप को शरीर के दाद, फोड़ा, फुंसी, चकत्ते के निशान पर लगाएं दोस्तों। दाद, फोड़ा, फुंसी, चकत्ते आदि त्वचा रोगों में लाभ होता है। खांसी जुकाम, जी हाँ दोस्तों, काली मिर्च को दूध में गर्म करके पीने से जुकाम दूर हो जाता है दोस्तों। काली मिर्च के एक बीज से शुरू करके रोज एक बढ़ते हुए पंद्रह तक और पंद्रह दिन बाद एक कम करते हुए सेवन करें। ऐसा करने से ज़ुकाम, खांसी एक महीने में ख़त्म हो जाएगी दोस्तों। या फिर काली मिर्च का चूर्ण और शहद को समान मात्रा में मिलाकर दिन में तीन से चार बार खाएँ, आपको लाभ होगा दोस्तों। पेट में कीड़े, जी हाँ दोस्तों, पेट में कीड़े की समस्या से परेशानी होने पर काली मिर्च और किशमिश दो से तीन बार चबाकर खाएँ। इसके अलावा छाछ में काली मिर्च का चूर्ण मिलाकर पीने से भी पेट के कीड़े मर जाते हैं दोस्तों। दांतों की समस्या, जी हाँ दोस्तों, यदि दांतों से जुड़ी समस्या जैसे पायरिया, कमज़ोर दांत आदि से परेशान हैं तो काली मिर्च के चूर्ण को नमक में मिलाकर मंजन करें। चूर्ण मिलाकर पीने से भी पेट के कीड़े मर जाते हैं दोस्तों। दांतों की समस्या, जी हाँ दोस्तों, यदि दांतों से जुड़ी समस्या जैसे पायरिया, कमज़ोर दांत आदि से परेशान हैं तो काली मिर्च के चूर्ण को नमक में मिलाकर मंजन करें या दांतों पर लगाएँ। ऐसा करने से दांतों से जुड़ी समस्या दूर हो जाती है दोस्तों। गठिया, जी हाँ दोस्तों, गठिया के रोग में भी काली मिर्च बहुत लाभदायक साबित होती है। काली मिर्च को तिल के तेल में गर्म करके मांसपेशियों की मालिश करने से गठिया रोग में आराम मिलता है दोस्तों और मांसपेशियां मजबूत होती हैं। आँखों की समस्या, जी हाँ दोस्तों, काली मिर्च का इस्तेमाल आँखों की शक्ति बढ़ाने के लिए भी किया जाता है। काली मिर्च के चूर्ण को देसी घी में मिलाकर सेवन करने से आँखों की रोशनी बढ़ती है और साथ ही आँखों के कई रोगों से भी छुटकारा मिलता है दोस्तों। तो इस प्रकार से आज देखा आपने कि हमने काली मिर्च के फ़ायदों के बारे में बताया दोस्तों। अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे कुछ एक और महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के, एक नए टॉपिक को लेकर के, एक नई औषधि लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।